नमस्कार, Shabd Sanchi के समाचार बुलेटिन में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं बड़ी खबरों से। Chandrayaan तीन की सफलता के बाद अब इसरो Chandrayaan चार और पाँच की तैयारी कर रहा है। इसरो प्रमुख डॉक्टर एस सोमनाथ ने कहा कि अंतरिक्ष एजेंसी ने अगले चरण के मून मिशन के लिए डिजाइन तैयार कर लिया है। इसके लिए सरकार से मंजूरी लेने की प्रक्रिया चल रही है। सोमनाथ ने ये भी बताया कि इसरो की आगामी पाँच सालों में सत्तर सैटेलाइट लॉन्च करने की योजना है। उन्होंने ये जानकारी अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद और भारतीय अंतरिक्ष संघ के आयोजित कार्यक्रम में दी। महाराष्ट्र के ठाणे में सड़क पर दो वाहन चालकों के बीच लड़ाई हो गई। बहस के बाद एक सफारी गाड़ी सवार किनारे खड़ी फॉर्च्यूनर का दरवाजा तोड़ते हुए आगे निकल गया। इस दौरान गाड़ी के नीचे एक शख्स दबा रहा। सफारी सवार उस शख्स को करीब 100 फीट तक घसीटते ले गया। उसने वापस गाड़ी घुमाई और दोबारा फॉर्च्यूनर को टक्कर मारी। इस बार टक्कर मारते हुए गाड़ी को कई मीटर पीछे धकेल दिया। घटना में करीब पांच लोग घायल हुए हैं। इस पूरे घटनाक्रम का वीडियो पास की बिल्डिंग में किसी शख्स ने रिकॉर्ड किया। ये घटना मंगलवार की है, जिसका वीडियो बुधवार को सामने आया है। फिलहाल अंबरनाथ पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। Madhya Pradesh का पहला राज्य स्तरीय शिक्षक प्रशिक्षण केंद्र भोपाल में खुलेगा। यहाँ शिक्षा में हो रहे नवाचार और बच्चों को पढ़ाने के रोचक तरीकों से प्रदेश के शिक्षकों को रूबरू कराया जाएगा। स्कूल शिक्षा विभाग ने इसका प्रस्ताव तैयार कर लिया है। शासन की मंजूरी के बाद इस पर काम शुरू होगा। बता दें कि प्रदेश में चौरानवे हजार स्कूल हैं, जहां सवा करोड़ विद्यार्थी दर्ज हैं। इन्हें शिक्षा देने के लिए करीब साढ़े तीन लाख शिक्षक हैं। शिक्षकों को लगातार अपडेट करने के लिए हर साल प्रशिक्षण कार्यक्रम कराए जाते हैं। इनमें से ज़्यादातर जिला स्तर और संभाग स्तर पर होते हैं। अभी राज्य स्तर पर कोई प्रशिक्षण संस्थान नहीं है। इसे तैयार करने के लिए प्रस्ताव बनाया गया है। प्रशिक्षण संस्थान के लिए राजधानी में दस एकड़ में भवन तैयार होगा। शिक्षकों को सीख देने के लिए यहाँ आधुनिक सुविधाएं तो मौजूद होंगी ही, यहाँ शोध भी होंगे। ट्रेनिंग प्रोग्राम के दौरान सामने आ रही परेशानियों को दूर करने के लिए यहाँ अलग से सेल तैयार होगी। इसका प्रस्ताव तैयार हो चुका है। शासन की मंजूरी के लिए इसे कैबिनेट में रखा जाएगा। केंद्रीय राज्य मंत्री और केरल के जॉर्ज कुरियन ने नामांकन दाखिल कर दिया है। विधानसभा में इस मौके पर मुख्यमंत्री मोहन यादव, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा, सुरेश पचौरी, फग्गन सिंह कुलस्ते, राजेंद्र शुक्ल, तुलसी सिलावट, राव उदय प्रताप सिंह मौजूद थे। भाजपा ने मंगलवार को कुरियन के नाम की घोषणा की थी। नामांकन का आज आखिरी दिन है। विधानसभा में बीजेपी का बहुमत देखते हुए कुरियन का राज्यसभा में निर्विरोध जाना तय है। वो ज्योतिरादित्य सिंधिया के लोकसभा सांसद बनने से खाली हुई सीट पर प्रत्याशी बने हैं। इस सीट पर अप्रैल 2026 तक का कार्यकाल बचा हुआ है। इंदौर, भोपाल, ग्वालियर, जबलपुर, खजुराहो के बाद एक और नए हवाई अड्डे की सौगात एमपी को सितंबर पहले सप्ताह तक मिल जाएगी। डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ल ने कहा है कि Rewa हवाई पट्टी को एयरपोर्ट के रूप में डेवलप किया जा चुका है और अगस्त के अंतिम दिनों में या सितंबर के पहले हफ्ते में इसका लोकार्पण हो जाएगा। लोकार्पण में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव मुख्य अतिथि होंगे और वे खुद भी इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। शुक्ल ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस एयरपोर्ट के लोकार्पण में वर्चुअली शामिल हो सकते हैं। मंत्रालय में मंत्री राजेंद्र शुक्ल ने कहा कि Rewa से भोपाल, दिल्ली, मुंबई के लिए बहत्तर सीटर विमान यहां से चलने लगेंगे। इस एयरपोर्ट के शुरू होने के बाद विंध्य क्षेत्र के Rewa, सीधी, सतना, मऊगंज, सिंगरौली, शहडोल और अन्य आसपास के जिलों के लोगों को विमान सेवा का लाभ मिलने लगेगा। यूपी के इलाहाबाद और मिर्जापुर जिले भी Rewa के करीब हैं, इसलिए यहाँ के लोग भी इसका फायदा उठा सकेंगे। जो Rewa होकर एमपी के बड़े शहरों और अन्य राज्यों में जाते हैं। इस एयरपोर्ट को सतना जिले के नागरिकों की सुविधा के हिसाब से भी डेवलप किया गया है।
बहत्तर सीटर शुरू हो। वो कहाँ से कहाँ तक?
तो वो वो इन हाउस रहेगा कि इंटरनेशनल भी आ पाएगा?
नहीं, इंटरनेशनल ये अभी तो Rewa से भोपाल और दिल्ली और बम्बई चलती है बहुत।
तो नहीं जी। हाँ, तो अपन दिल्ली और
कब से है प्लानिंग में, कब से चालू हो जाएगा?
कोशिश है कि अगस्त के लास्ट में या सितंबर के फर्स्ट वीक में।
और उद्घाटन उद्घाटन कौन कर रहा है?
मतलब इसी अगस्त लास्ट तो अभी है वैसे।
उद्घाटन हमने और मुख्यमंत्री जी ने प्रधानमंत्री जी को भी कहा है, तो वर्चुअली करेंगे ऐसा संभावना है, क्योंकि ए टी आर सेवेंटी टू है तो सीएम प्रधानमंत्री वर्चुअल कर।
किया है। अच्छा, वर्चुअली जुड़ जाएंगे वो। अच्छा।
रेल मंत्रालय द्वारा सभी जोनल रेलवे को आवंटित खर्च एवं प्राप्तियों का विवरण रेगुलर बजट पिंक बुक जारी कर दिया गया है, जिसके तहत ललितपुर सिंगरौली रेल लाइन परियोजना के लिए बजट का आवंटन किया गया है। इस बजट से अब रेल लाइन के अधूरे कार्य जल्द पूरे होंगे। बता दें कि पश्चिम मध्य रेलवे द्वारा वर्ष 2024-25 के लिए अंतरिम बजट जारी किया गया है। इसमें नौ हज़ार चार सौ इक्यानवे करोड़ रुपए का बजट निर्धारित किया गया है। इस नए बजट में ललितपुर सिंगरौली रेल लाइन के 541 किलोमीटर की परियोजना के लिए 850 करोड़ रुपए का आवंटन हुआ है। परियोजना को जल्द पूरा करने के लिए बड़े स्तर पर काम चल रहा है। Rewa से गोविंदगढ़ लाइन का ट्रायल भी हो चुका है। Rewa में परिजनों के साथ पिकनिक मनाने आए युवक ने खंदो कुंड में नहाने के लिए छलांग लगा दी। इस दौरान युवक गहरे पानी में चला गया। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई और एसडीआरएफ की मदद से उसकी तलाश शुरू कर दी गई। चार घंटे की मशक्कत के बाद युवक का शव बरामद हुआ। जानकारी के मुताबिक सुजीत कुमार पटेल निवासी भड़रा थाना ताला जिला मैहर परिजनों के साथ पिकनिक मनाने गोविंदगढ़ के खंदो आया था। सभी लोग खंदों में घूम रहे थे, तभी युवक ने कुंड में छलांग लगा दी। काफी देर तक जब वो वापस नहीं आया तो परिजनों ने पुलिस को सूचना दी। बता दें कि ये कुंड काफी खतरनाक है और अंदर चट्टाने हैं, जिससे इसमें नहाना काफी खतरनाक है। यहाँ पर सुरक्षा की दृष्टि से रेलिंग और सूचना पटल भी लगाया गया है। बावजूद इसके युवा इसकी अनदेखी करते हैं और अक्सर दुर्घटना का शिकार हो जाते हैं। Rewa में एक तेज रफ्तार बाइक अनियंत्रित होकर डिवाइडर से टकरा गई। टक्कर इतनी तेज थी कि बाइक सवार तीनों युवक दूर जा गिरे। हादसे में एक युवक की मौत हो गई, जबकि दो की हालत गंभीर है, जिनका इलाज संजय गांधी अस्पताल Rewa में जारी है। घटना जिले के सिमरिया थाने में बमहनी गांव की है। मृतक की पहचान अनित कोल के रूप में हुई है, जबकि रमाकांत कोल और विक्रम कोल गंभीर रूप से घायल हो गए। Rewa में पुलिस चौकी से हथकड़ी खिसका कर दो आरोपी भाग गए। घटना गढ़ थाने के लालगांव चौकी की है। अलग अलग मामले में दो आरोपियों को पुलिस ने पकड़ा था। घटना की जानकारी जैसे ही पुलिसकर्मियों को लगी, हड़कंप मच गया। दोनों की तलाश में पुलिस दबिश दे रही है, लेकिन आरोपियों का पता नहीं चल पाया है। इस मामले में पुलिस अधीक्षक विवेक सिंह ने बताया कि चोरी के संदेह में लालगांव चौकी पुलिस ने वैभव सिंह और छेड़खानी के आरोपी विवेक पटेल को पकड़ा था। दोनों को लालगांव चौकी पुलिस में रखा गया था, जहां उनसे घटना के संबंध में पूछताछ चल रही थी। रात में पुलिसकर्मी दूसरे काम में व्यस्त हो गए, जिसका फायदा उठाकर दोनों फरार हो गए। Rewa शहर में घर वालों को बंधक बनाकर असामाजिक तत्वों ने जमकर मारपीट की। वारदात में दो युवक गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। घटना बीती रात बिछिया थाना अंतर्गत महाजन टोले के हरिजन बस्ती में हुई। समय रहते घटना की जानकारी पुलिस अधीक्षक विवेक सिंह को मिली और उनके निर्देश पर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया।
पीड़ित परिवार ने बताया कि वो लोग कुछ दिन पहले ही अपने नए घर में शिफ्ट हुए हैं। घर के आसपास नशेड़ियों का जमावड़ा लगता है। बीती रात जब घर वालों ने ऐतराज़ किया तो आरोपियों ने उनके घर में घुसकर हमला कर दिया, जिसमें अशोक साकेत और पारस साकेत गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं आरोपियों ने एक गर्भवती महिला का सिर पानी में डुबोकर मारने का प्रयास भी किया। सुप्रीम कोर्ट के एससी आरक्षण में क्रीमी लेयर लागू करने की इजाज़त देने के खिलाफ बुधवार को Dalit आदिवासी संगठनों ने 14 घंटे का Bharat bandh का ऐलान किया था। Rewa में Bharat bandh के दौरान प्रदर्शनकारियों ने जमकर हंगामा किया। Vivekananda Park पर एकत्र होकर रैली निकाली और राष्ट्रपति के नाम Collector को ज्ञापन सौंपा। इसके बाद Bharat bandh के समर्थन में उतरे बसपा कार्यकर्ताओं ने दुकानों को जबरन बंद कराने का प्रयास किया। इस दौरान हंगामे की स्थिति बन गई। नशा मुक्ति केंद्र में पीट पीट कर की गई डॉक्टर की हत्या के मामले में पुलिस ने पति पत्नी सहित तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश किया है। अभी भी दो आरोपी नशा मुक्ति केंद्र डायरेक्टर और मैनेजर फरार हैं। बता दें कि डॉक्टर की हत्या के पीछे महिला से छेड़खानी की बात आई है, जिसके चलते डॉक्टर को आरोपियों ने इस कदर पीटा कि उसकी अस्पताल में उपचार के दौरान मौत हो गई। मामले में महिला सहित पांच के खिलाफ हत्या का केस दर्ज किया गया है। Rewa में सिंधी समाज द्वारा चालीसा महोत्सव का आयोजन किया गया, जिसका समापन बाबा घाट में किया गया। 40 दिन की कठोर आराधना के बाद सिंधी समाज के द्वारा भव्य शोभा यात्रा निकाली गई। साई मंदिर के पास से शुरू हुई कलश यात्रा में झूलेलाल की झांकी के साथ बड़ी संख्या में महिलाएं कलश के साथ शामिल हुईं। शोभा यात्रा में भगवान भोलेनाथ की झांकी भी आकर्षण का केंद्र रही। इस दौरान समाज के लोग झूलेलाल के जयकारे लगाते रहे। शोभा यात्रा के मार्ग में स्वागत के लिए जगह जगह भव्य आयोजन किया गया। बता दें कि सिंधी समाज के लिए चालीसा महोत्सव एक बड़ा आयोजन माना जाता है। अब बात करते हैं मौसम की। तो देश में भारी तो कहीं मध्यम स्तर की बारिश जारी है। मानसून सीजन आधा बीतने के बाद भी कई इलाकों में अभी भी गर्मी उमस है। मौसम विभाग ने 18 राज्यों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। पूर्वोत्तर राज्य त्रिपुरा में भारी बारिश के चलते सात लोगों की मौत हो गई और दो लापता हैं, जबकि छप्पन सौ परिवार राहत शिविरों में रह रहे हैं। राहत और बचाव के प्रयास जारी हैं। इधर राजस्थान में तेज बारिश का दौर फिर शुरू हो गया है, जो तीन दिनों तक जारी रहेगा। Madhya Pradesh में भी तेज बारिश से काली सिंध, चंबल समेत अन्य नदियों का जलस्तर बढ़ रहा है, जिसके चलते राजस्थान ने इन नदियों पर बने बांधों से पानी छोड़ना शुरू कर दिया है। वहीं हिमाचल प्रदेश के आठ जिलों में बाढ़ का अलर्ट जारी किया गया है।
आइए चलते चलते जान लेते हैं आज का इतिहास। आज ही के दिन यानी 21 अगस्त को भारतीय संसद ने 1972 में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम पारित किया था, जो देश में वन्य जीवों एवं वनस्पतियों की सुरक्षा और संरक्षण का प्रावधान करता है। ये एक महत्वपूर्ण कानून है और यूपीएससी पाठ्यक्रम के पर्यावरण और पारिस्थितिकी अनुभाग का एक अभिन्न अंग है। इसके अलावा भारत ने आज के दिन ही अपने एक रत्न को खो दिया था। दरअसल भारत रत्न से सम्मानित प्रख्यात शहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खान का 21 अगस्त को 2006 में निधन हो गया था। सन उन्नीस सौ उनहत्तर में एशियाई संगीत सम्मेलन के रोस्टम पुरस्कार और कई अन्य पुरस्कारों से सम्मानित बिस्मिल्लाह खान ने शहनाई को भारत के बाहर एक विशिष्ट पहचान दिलाने में मुख्य योगदान दिया। वर्ष 1947 में देश की आज़ादी की पूर्व संध्या पर जब लाल किले पर भारत का तिरंगा फहराया जा रहा था, तब बिस्मिल्लाह खान की शहनाई भी वहां आज़ादी का संदेश बांट रही थी। तब से लगभग हर साल 15 अगस्त को प्रधानमंत्री के भाषण के बाद बिस्मिल्लाह खान का शहनाई वादन एक प्रथा बन गई। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। कल फिर हाजिर होंगे नई खबरों के साथ। जुड़े रहिए Shabd Sanchi से। दीजिए इजाज़त। नमस्कार।